नमस्कार। दोस्तों, हमारी desires हमारे दुख का कारण बनती है और सच में जितनी भी इच्छाएँ हैं वो सब कहीं ना कहीं हमारे कष्ट का कारण होती हैं। अब आप कहेंगे कि यदि desires नहीं होंगी तो जीवन कैसे चलेगा? यदि भूख नहीं लगेगी, खाने की इच्छा नहीं होगी तो फिर हमारा जीवन कैसे चलेगा? भूख नहीं लगी, खाना नहीं खाया, शरीर कैसे चलेगा? प्यास नहीं लगेगी, प्यास की इच्छा नहीं होगी तो फिर जीवन कैसे चलेगा? निश्चित रूप से आपने बहुत अच्छी बात कही कि बिना इच्छा के जीवन संभव नहीं है। निश्चित रूप से खाने की, पीने की, शरीर की अन्य गतिविधियों से जुड़ी हुई इच्छाएँ नैसर्गिक इच्छाएँ हैं। इनके बिना जीवन की कल्पना नहीं की जा सकती। लेकिन इन सब इच्छाओं के बावजूद भी ऐसी कई इच्छाएँ हैं जो अनैसर्गिक इच्छाएँ हैं, जो कष्ट का कारण बनती हैं। और वो इच्छाएँ कैसे पैदा होती हैं? बचपन से वो इच्छाएँ हमारे अंदर एक प्रोग्रामिंग का रूप ले लेती हैं। हमें अच्छा दिखने के लिए प्रेरित किया जाता है। अच्छा दिखना बहुत अच्छी बात है, लेकिन अच्छा दिखने के लिए हम क्या नहीं करते। अच्छा दिखने के लिए हम अलग-अलग तरह की ड्रेसेस पहनने लगते हैं, नए-नए तरह के कॉस्ट्यूम्स की चाह बढ़ जाती है। और ये जो चाह है, ये जो इच्छा है, ये धीरे-धीरे बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। ये इच्छा अनैसर्गिक कैसे होती है? साधारण कपड़ों के साथ-साथ हम असाधारण कपड़ों की तरफ रुख करने लगते हैं। हमें लगेगा कि अच्छे कपड़े पहनेंगे, महँगे कपड़े पहनेंगे, तभी हम आकर्षक दिखेंगे। सीधी सी बात है, हम अपने आप को कमजोर महसूस करने लगेंगे, हम अपने कपड़ों पर डिपेंड हो जाएँगे। कपड़ों के साथ-साथ धीरे-धीरे और भी कई इच्छाएँ विकसित होती चली जाती हैं। पहले हम अपने आप को सजाने संवारने में लगे रहते हैं, फिर जैसे-जैसे आगे बढ़ते हैं तो पता चलता है कि यार सिर्फ अच्छा दिखना ही कर, काफ़ी नहीं है। अच्छे दिखने के साथ-साथ और भी कई चीज़ें होनी चाहिए, अच्छी कारें होनी चाहिए, और भी ऐसी विलासिता की चीज़ें होनी चाहिए जिससे हम और ज़्यादा आकर्षक, और ज़्यादा रुतबेदार, और ज़्यादा लग्जरियस दिख सकें। और यहाँ से दूसरी कई इच्छाएँ शुरू हो जाती हैं। हम अपनी गाड़ियों का शौक बढ़ाते जाते हैं, नई नई गाड़ियाँ अपने बेड़े में शामिल करते जाते हैं। फिर गाड़ियों से, चीज़ों से काम नहीं चलता तो आगे चलकर हमें ये लगता है कि सिर्फ गाड़ी से काम नहीं चलना है। हमें लगता है कि हमें लोगों को इकट्ठा करना चाहिए, अपने रुतबे को बढ़ाने के लिए हमारे आसपास बहुत सारे लोग होना चाहिए। ये ख्वाहिशें, ये इच्छाएँ कितने ज़्यादा कष्ट का कारण होती हैं, हमें इसका एहसास भी नहीं होता। देखिए, छोटी-छोटी इच्छाओं का आकलन करने की कोशिश कीजिए। पहली इच्छा मैंने बताई, अच्छा दिखने की इच्छा। ठीक है, अच्छा दिखना अच्छी बात है, लेकिन अच्छे दिखने के लिए जितना ज़्यादा कृत्रिमता का सहारा हम लेंगे उतना ज़्यादा हम अनैसर्गिक होते जाएंगे और उतना ही ज़्यादा कष्ट होगा, क्योंकि आर्टिफिशियल व्यक्तित्व कभी भी हमें वास्तविक संतुष्टि नहीं दे सकता। हमारी इच्छा होती है कि हम महान दिखें, हम महान बने, इसके लिए हम कई तरह के प्रयत्न करते हैं, लेकिन महान दिखना, महान बनना कोई प्रक्रिया नहीं है, ये स्वाभाविक स्थिति है। मनुष्य के प्रारब्ध में यदि महान बनने के गुण छिपे हुए हैं तो निश्चित रूप से आप महान बनेंगे, लेकिन वास्तव में कोई भी व्यक्ति महान नहीं होता। वो जो भी करता है वो पृथ्वी के प्रति, मानव जाति के प्रति, प्रकृति के प्रति उसका कर्तव्य ही होता है। हम प्रशंसा पाने की चाहत पालने लगते हैं। वास्तव में हम अपने आप में पूर्ण हैं, बाहर से प्रशंसा मिले या ना मिले इस पर हमारी आत्मसंतुष्टि निर्भर नहीं होनी चाहिए। यदि हम बाहर की प्रशंसा पर निर्भर हैं तो निश्चित रूप से हम कृत्रिम व्यक्तित्व की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। हम चाहते हैं कि कोई व्यक्ति ताउम्र हमारे साथ रहे, लेकिन ये जीवन और मरण का खेल है। यहाँ पर दो व्यक्ति एक साथ एक ही क्षण में नहीं मर सकते। एक व्यक्ति को पहले जाना ही होगा। तो कोई भी व्यक्ति जो जीवन भर साथ नहीं दे सकता तो उससे हमेशा साथ की, हमेशा अच्छाई की उम्मीद हमें नहीं करनी चाहिए। ये भी अनैसर्गिक चाहत है। कोई भी व्यक्ति हमारे जीवन में आया है तो वो हमारे जीवन से विदा होगा ही। वो शाश्वत नहीं है, वो निरंतर नहीं है, वो चिरस्थायी नहीं है। ऐसे ही कोई भी सुख सुविधा जो हमारे जीवन में आई है उसको हम निरंतर जारी रखने की चाह पालते हैं तो ये अनैसर्गिक चाह है, अप्राकृतिक है, अस्वाभाविक है, असहज है और ये हमारे कष्ट का कारण बनती है। मित्रों, और भी कई चाहते हैं जो हमारे लिए मुसीबत बनती हैं। कृत्रिम रूप से हम पता नहीं क्या-क्या करते हैं। अपने आप को अच्छा बनाने के लिए, अच्छा दिखने के लिए हम सेवा का सहारा लेते हैं। हम सोचते हैं कि हम लोगों की सेवा कर रहे हैं, हम लोगों की सहायता कर रहे हैं, हम लोगों पर उपकार कर रहे हैं, हम दान करते हैं, दक्षिणा देते हैं, और भी कई तरह के ऐसे जतन करते हैं जिससे लोगों के मन में हमारे प्रति एक अच्छी छवि बने और हम महान कहलाएं, हम दानवीर कहलाएं। लेकिन वास्तव में हम दानवीर बन ही नहीं सकते, क्योंकि हमारे ऊपर प्रकृति के इतने एहसान हैं कि उन एहसानों को चुकाते चुकाते पूरा जीवन निकल जाएगा। तो जो भी हम देते हैं वो वास्तव में हमारा कर्तव्य है, वो हमारी महानता नहीं है। और जितना भी हम चुकाते हैं वो हमारे ऋण की अदायगी मात्र है। ऐसा नहीं है कि महानता की इच्छा न हो तो हम दान न करें, धर्म न करें, अच्छे कार्य न करें। ये तो हमारा नैसर्गिक कर्तव्य है। यदि थोड़ा भी आवश्यकता से अधिक हमें मिल गया है तो उसको समाज के प्रति, राष्ट्र के प्रति, प्रकृति के कल्याण के प्रति खर्च करना हमारा दायित्व है। हमें यदि सामान्य से अधिक पैसा मिल गया, इसका अर्थ यह नहीं है कि हम मनमाने तरीके से उसको खर्च करें, उसको यूं ही बेफिजूल उड़ाते रहें। जरा भी पैसा ज्यादा मिला है तो वो हमारा दायित्व है अच्छे कार्यों में उसको लगाने के लिए, उसको संरक्षित और सुरक्षित करने के लिए। और भी कई इच्छाएं हैं जो कष्ट का कारण बनती हैं, जो मुसीबत का कारण बनती हैं। उन तमाम इच्छाओं को समझना जरूरी है, चाहे वो रिलेशनशिप से जुड़े हुए कार्य हों, भौतिक जीवन से जुड़े हुए कार्य हैं। अधिक की इच्छा करना, नैसर्गिक इच्छाओं के विपरीत इच्छाएं पालना हमेशा कष्ट का कारण होता है। इसलिए हमेशा अपनी इच्छाओं को नैसर्गिक रखिए, संतुलित रखिए, सीमित रखिए। ऐसा नहीं है कि आप इच्छाएं न रखें, इच्छाएं रखें, लेकिन इच्छाओं को सीमित रखें और एक महत्वपूर्ण इच्छा को तय करके उसके प्रति अपने पूरे व्यक्तित्व को केंद्रित कर दें। आपका मुख्य लक्ष्य क्या है, आपके जीवन का उद्देश्य क्या है, उस उद्देश्य के प्रति खुद को समर्पित करें। हजारों इच्छाओं के प्रति अपनी शक्तियों को विकेंद्रित करके उनके लिए लगे रहना, उनके लिए जुटे रहना, उनको इकट्ठा करने के लिए, उन्हें पूरा करने के लिए अपनी पूरी शक्ति को, ऊर्जा को जीवन भर खर्च करते रहना, इसका कोई मतलब नहीं है, क्योंकि आखिर में सारी इच्छाएं क्योंकि आखिर में सारी इच्छाएं अधूरी रह जाएंगी और हम अधूरे ही यहाँ से चले जाएंगे, क्योंकि वो इच्छाएं खत्म नहीं होती, वो तृष्णा अगले जन्म में भी हमारा पीछा नहीं छोड़ेगी। इसलिए संतुष्टि का जीवन, सहजता का जीवन बहुत जरूरी है। आज इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।